स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel Dhakad Online Study में। आज दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम रिजनिंग के बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर mathematical operation यानी कि गणितीय संक्रिया से संबंधित क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जो ssc, railway, bank, upsc और ऑल जो compitition exam हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। आप देख सकते हैं इस प्रकार के प्रश्न जो है एग्ज़ाम में हमेशा से ही पूछे जा रहे हैं। शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से दोस्तों हम मात्र 10 सेकंड के अंदर इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करना समझेंगे। तो दोस्तों अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। सबसे पहले आपको एक नियम बता देते हैं सर, तो वी बोर्ड मास, वी बोर्ड मास का एक नियम है, ये आपको ध्यान में रखना है। वी का मतलब विनुकुलम यानी कि बार होता है और बी का मतलब ब्रैकेट होता है, ऑफ का कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। डी का मतलब डिवाइड यानी डिवीज़न यानी भाग देना होता है। उसके बाद एम का मतलब मल्टीप्लाई होता है और ए का जो मतलब है वो है जोड़ना यानी कि प्लस, और एस का मतलब है सब्ट्रैक्शन यानी कि माइनस। ये आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले क्वेश्चन में आपको जो है, अ, ब्रैकेट सॉल्व करना है। ब्रैकेट नहीं है तो सबसे पहले आपको भाग देना है, फिर आपको गुणा करना है, फिर आपको जोड़ना है और फिर लास्ट में आपको घटाना है। आपको बस यही एक नियम ध्यान में रखना है, इससे सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन दे रखा है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, बीस माइनस आठ इंटू चार भागे तीन प्लस दो। अब इसमें चिन्ह जो है आपको चेंज करने हैं। अब चिन्ह किस प्रकार से आप चेंज करेंगे तो इसमें लिख रखा है प्लस का अर्थ जो है गुणा है दोस्तों। सबसे पहले बीस, बीस के बाद यहाँ क्वेश्चन में दोस्तों माइनस आ रहा है और माइनस का अर्थ है जोड़ना। यहाँ पर देखोगे माइनस का अर्थ है जोड़ना, फिर आठ, फिर उसके बाद गुणा, गुणे का अर्थ क्या है भाग है, तो यहाँ पर भाग चार और भाग का अर्थ क्या दे रखा है दोस्तों घटाना दे रखा है, तो <clears throat> यहाँ पर हम घटा देंगे, माइनस हो जाएगा तीन और प्लस, प्लस का अर्थ क्या दे रखा है गुणा, तो गुणा दो। दोस्तों पहले आपको चिन्ह चेंज करना है, अगर क्वेश्चन में लिख रखा है, अगर नहीं लिख रखा है तो आपको नहीं चेंज करने हैं। अब सबसे पहले भाग देंगे, आठ में चार का भाग देंगे तो कितना आएगा दोस्तों दो आएगा। तो हम लिख लेते हैं बीस प्लस दो माइनस तीन इंटू दो। फिर हम गुणा करेंगे तो बीस प्लस दो, तीन को दो से गुणा किया छः। अब दोस्तों हमको जोड़ लेना, बीस और दो जोड़ेंगे तो बाईस, और बाईस में से जब हम छः को घटा लेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा सोलह। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। <clears throat> अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें दे रखा है दोस्तों, प्रश्न दे रखा है कि दो अभागित भाग को क्या लिखना है हमको, भाग को प्लस लिखना है तो दो प्लस छः, गुणे को क्या लिखना है, भागित लिखना है गुणे को तो भाग छः, और भाग को क्या लिखना है हमको, भाग का अर्थ है प्लस तो दो। इस प्रकार में हम चिन्ह चेंज कर लिए, छः में छः का भाग देंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। फिर इधर आगे प्लस दो, इधर भी आगे प्लस दो। अब इधर क्या होगा, जोड़ेंगे हम सभी को तो पाँच आ जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें आपको चिन्ह नहीं देके अल्फ़ाबेट दे रखे हैं। तो सबसे पहले दे रखा है चौदह, चौदह के बाद दोस्तों सी लिख रखा है और सी का अर्थ इधर देखोगे तो आप गुणा है तो गुणा डाल देंगे। तीन, फिर उसके बाद तीन, ए, ए का जो अर्थ है वो घटाव है तो ये घटाव डाल देंगे। फिर बारह, बारह के बाद ई दोस्तों, ई का अर्थ क्या है, ई का अर्थ भी माइनस है। फिर उसके बाद चार, फिर डी, डी का अर्थ क्या है, भाग है तो भाग, फिर लास्ट में दो। अब इसको सोल्व करेंगे, सबसे पहले भाग देंगे, चार में दो का भाग देंगे तो दो आ जाएगा दोस्तों। फिर इधर गुणा हो जाएगा, चौदह दो आठ चौदह तीन बयालीस हो जाएंगे, इधर माइनस के बारह बच रहे हैं और इधर भाग देने के बाद माइनस के दो आ रहे हैं। अब दोस्तों बयालीस में से आपको बारह भी घटाने और दो भी घटाने हैं, तो दो घटाएंगे तो चालीस बच जाएंगे और चालीस में से बारह अगर घटाएंगे हम तो हमारे पास बचेगा अट्ठाईस। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फोर्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें, इसमें भी आपको चिन्ह चेंज करने हैं। अब इसमें कैसे क्या सॉल्व करेंगे, सबसे पहले दे रखा हमको नौ, तो नौ लिख लेते हैं। फिर नौ के बाद लिख रखा एम, और एम का अर्थ क्या दे रखा दोस्तों, प्लस है तो एम के बाद प्लस। फिर चौदह हो जाएंगे, फिर उसके बाद जे, जे का अर्थ क्या दे रखा है, इसमें भाग दे रखा तो ये भाग हो जाएगा। फिर सात, सात के बाद एल, एल का अर्थ क्या दे रखा माइनस, तो माइनस हो जाएगा। फिर आठ, आठ के बाद दोस्तों के, के का अर्थ क्या दे रखा प्लस, तो ये प्लस हो जाएगा। और फिर लास्ट में दो। अब दोस्तों इसको सॉल्व करें हम, चौदह में सात का भाग देते हैं तो हमको पता है दो आते हैं, तो नौ प्लस ये दो हो जाएंगे माइनस आठ प्लस दो, इस प्रकार से ही बन जाएगा। सबसे पहले हमने भाग कर लिया, फिर गुणा करना है, फिर हमको जोड़ना है और फिर घटाना है। अब दोस्तों जोड़ लेते हैं हम, ये प्लस के दो है, ये प्लस के दो है, चार हो जाएंगे और ये प्लस के नौ, तो चार और नौ कितने हो जाएंगे, तेरह हो जाएंगे। और तेरह में से हम ये आठ को घटा लेंगे, तो तेरह में से जब आठ को घटाएंगे तो हमारे पास बच जाएंगे पाँच। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा, बराबर हमारे उत्तर आ जाएंगे पाँच। अगला क्वेश्चन है question number five, same to same आपको चिन्ह चेंज करने हैं। अब इसको किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हमको दे रखा है आठ, आठ के बाद दोस्तों प्लस लिख रखा है। अब प्लस को क्या लिखना है हमको, प्लस का अर्थ माइनस दे रखा है तो माइनस लिखना है। फिर छः, फिर क्या दे रखा है गुणा, गुणे का अर्थ क्या है प्लस है तो प्लस लिख देंगे, प्लस दस। अब दस के बाद माइनस दे रखा है, माइनस का अर्थ क्या भाग है तो भाग लिख देंगे। फिर उसके बाद दो लिख रखा है, फिर प्लस, प्लस का अर्थ क्या दे रखा है माइनस, तो माइनस और फिर लास्ट में हो जाएगा तीन। अब सबसे पहले भाग सोल्व करेंगे तो दस में दो का भाग देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास पाँच, यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास पाँच आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर वापस रीराइट कर लेंगे, आठ माइनस छः और फिर ये प्लस पाँच और फिर माइनस के तीन। अब दोस्तों प्लस प्लस वालों को जोड़ लो, ये आठ जो है प्लस के है और ये पाँच भी प्लस के है, तो आठ और पाँच कितने हो जाएंगे दोस्तों, तेरह हो जाएंगे। और इधर दोस्तों छः और माइनस तीन, छः और तीन कितने होते हैं, माइनस के नौ होते हैं, तो ये माइनस के नौ। अब छः में से दोस्तों तेरह में से नौ हम घटाएंगे अगर, तो हमारे पास कितना बच जाएगा, चार बच जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, चार आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट कर दीजिए। यहाँ पर आपका फोर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेरह में से नौ घटाएंगे हम, चार हमारे पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर बात करें हम, तो इसमें दे रखा है प्लस का अर्थ गुणा, उसी प्रकार से आपको संख्या लिख देते हैं पहले नौ, नौ के बाद प्लस आ रहा है दोस्तों, प्लस के बाद प्लस का अर्थ क्या दे रखा है, गुणा दे रखा है, तो गुणा लिख लेते हैं। फिर उसके बाद आठ आ रहा है, आठ के बाद क्या दे रखा है, भाग, भाग का अर्थ क्या है, जोड़ लिख रखा है, ये देखो आप लास्ट में जोड़ लिख रखा है तो जोड़ कर देंगे। फिर आठ, फिर माइनस, माइनस का अर्थ क्या दे रखा है, भाग, तो भाग लिख देंगे। फिर चार, फिर उसके बाद गुणे, गुणे का अर्थ है घटाओ, तो माइनस के नौ लिख देंगे। अब दोस्तों आठ में चार का हम अगर भाग देते हैं तो आठ में चार का भाग देने पर हमारे पास कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, तो यहाँ तो हो गया हमारा दो, और इधर गुणा हो जाएगा आठ नंबर बहत्तर हो जाएंगे, और प्लस इधर दो आ जाएगा और फिर माइनस नौ, बहत्तर में दो जोड़ेंगे हम तो चौहत्तर आ जाएंगे, चौहत्तर में से हमको नौ घटाने हैं, तो चौहत्तर में से नौ घटाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा पैंसठ। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सेवन नंबर की बात करें, इसमें भी सेम टू सेम आपको इसी प्रकार से सोल्व करना है, तो इसी क्वेश्चन को भी इस प्रकार से सोल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको दे रखा आठ, आठ के बाद दोस्तों प्लस दे रखा, प्लस का अर्थ क्या है, यहाँ पर देखोगे इंटू है, पंद्रह, माइनस, माइनस का अर्थ क्या है, तो भाग है, तो यहाँ पर भाग हो जाएगा। फिर तीन, फिर गुणे का अर्थ क्या है, तो गुणे का अर्थ प्लस है, फिर चार, फिर प्लस का अर्थ क्या है, तो प्लस का अर्थ इंटू है, तो इंटू दो। अब इसको भाग को सॉल्व करो सबसे पहले, तो पंद्रह में तीन का भाग देंगे तो पंद्रह में तीन का भाग दिया तो हमारे पास आ गया पाँच, पंद्रह में तीन का भाग देने से हमारे पास आ गया पाँच। तो अब पाँच जो आया ना यहाँ पर, इस पाँच को हमको इस आठ से गुणा हो रहा है तो आठों पंजे चालीस हो जाएंगे, प्लस इधर चार का दो से गुणा हो रहा है तो चार दूनी आठ, और चालीस और आठ कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर अगर हम देखें चालीस और आठ हो जाएंगे अड़तालीस, चालीस और आठ हमारे पास अड़तालीस, अड़तालीस इसमें ऑप्शन नहीं आ रहा, इसमें ए ऑप्शन को कर लो आप अड़तालीस, अड़तालीस जो है दोस्तों यहाँ पर राइट आ जाए आंसर आ जाएंगे। यहाँ पर कुछ दोस्तों ऑप्शन जो है गलत प्रिंट हो रहे हैं, तो आप ए जो है अड़तालीस जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है प्लस का अर्थ इंटू दे रखा है, इसमें भी सेम टू सेम ही है। नौ, नौ के बाद दोस्तों माइनस आ रहा है, माइनस का अर्थ क्या दे रखा है दोस्तों, यहाँ पर देखोगे माइनस का अर्थ प्लस दे रखा है तो प्लस कर लेते हैं। फिर उसके बाद तीन, तीन के बाद दोस्तों प्लस दे रखा और प्लस का अर्थ क्या दे रखा, गुणा, गुणा फिर दो, फिर उसके बाद आ रहा भाग, भाग का अर्थ क्या दे रखा माइनस, तो माइनस, फिर सोलह, फिर गुणा, गुणे का अर्थ क्या दे रखा है भागित, तो भागित दो, ये गुणे का अर्थ जो है भागित दो दे रखा है। अब दोस्तों सोल्व कर लो इसको, सोलह में से दो का भाग देंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आठ आ जाएगा हमारे पास, तो सबसे पहले हम आठ लिख लेते हैं। और इधर दोस्तों क्या बचेगा, तीन को दो से गुणा किया तो इधर हो जाएगा छः, तो नौ प्लस छः माइनस आठ, इस प्रकार से क्वेश्चन बनेगा। नौ में छः जोड़ेंगे दोस्तों कितने आ जाएंगे, पंद्रह आ जाएंगे, और पंद्रह में से जब हम आठ को घटाएंगे तो हमारे पास कितना आंसर आ जाएगा, सात। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number C. Question number nine की अगर हम बात करें, सेम टू सेम क्वेश्चन है दोस्तों। सबसे पहले दे रखा पंद्रह, पंद्रह के बाद बी लिख रखा है। बी का अर्थ इधर देखोगे तो आप भाग दे रखा है क्वेश्चन में तो भाग डाल देंगे। फिर उसके बाद तीन, तीन के बाद सी, सी का अर्थ क्या है, प्लस है। फिर उसके बाद दोस्तों चौबीस दे रखा, चौबीस दे रखा है, चौबीस के बाद दोस्तों ए दे रखा है, ए का अर्थ क्या दे रखा है, घटाव दे रखा है ये ऊपर ही ऊपर। फिर उसके बाद ए के बाद दोस्तों बारह दे रखी है, बारह के बाद डी, डी का अर्थ क्या है, गुणा है, तो इंटू दो। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले पंद्रह में तीन का भाग देंगे, पाँच आ जाएगा, प्लस चौबीस, और दोस्तों इधर भी हम गुणा कर लेते हैं साथ के साथ में बारह दूनी चौबीस। अब दोस्तों ये जो है माइनस के चौबीस और ये प्लस के चौबीस आपस में कट गए, आंसर जो हमारा आया पाँच आ गया। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर पाँच जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस की बात करें अगर हम, इसमें दे रखा है सबसे पहले दस, उसके बाद पी लिख रखा है। पी का अर्थ यहाँ देखोगे तो गुणा है तो इंटू कर देंगे दो। फिर दोस्तों यहाँ पर आ रहा है वापस गुणा, और गुणे का अर्थ क्या है, प्लस है, तो दो के बाद प्लस हो जाएगा यहाँ पर गुणे का, यहाँ पर हम लिख देंगे प्लस। उसके बाद दोस्तों पाँच दे रखा है तो पाँच ऐसा कैसे, फिर वाई का अर्थ माइनस दे रखा है और माइनस के पाँच। अब दोस्तों यहाँ पर गुणा हो रहा है तो गुणा करेंगे, दस में दो का अगर हम गुणा कर देते हैं तो हमारे पास आ जाता है बीस, और बीस में प्लस का पाँच और माइनस का पाँच, आपको पता हो प्लस माइनस ये कट गए, आंसर आ गया बीस। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बात करें अगर हम तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, इसमें भी सेम टू सेम यही प्रोसेस अपनानी है आपको। सबसे पहले दे रखा आपको अड़तालीस, अड़तालीस के बाद दोस्तों प्लस दे रखा और प्लस का अर्थ इधर देखेंगे तो हम भाग दे रखा, तो भाग कर देंगे सोलह और फिर आ रहा भाग, भाग का अर्थ दोस्तों माइनस है तो माइनस चार, फिर माइनस माइनस का अर्थ इधर देखें हम तो गुणा है तो माइनस का अर्थ गुणा कर देंगे, फिर दो और फिर दोस्तों उसके बाद गुणा आ रहा है तो गुणे का अर्थ क्या है दोस्तों प्लस है तो प्लस आठ। अब दोस्तों इसको सोलह को सोल्व करो तो अड़तालीस में सोलह का भाग दिया तो सोलह तीन अड़तालीस, तीन हो जाएंगे, और माइनस चार को दो से गुणा किया आठ और प्लस आठ, अब ये प्लस के आठ माइनस के आठ कट गए और आंसर आ गया तीन। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर हमारे पास करेक्ट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बारहवां नंबर का, इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम।
तो सबसे पहले दोस्तों क्वेश्चन लिख लेते हैं हम। पहले दे रखा नौ, नौ के बाद प्लस। अब प्लस का अर्थ देखिए तो यहाँ पर गुणा दे रखा तो गुणा हो जाएगा, फिर आठ, फिर दे रखा भागित, भागित का अर्थ क्या है, प्लस है, तो यहाँ पर प्लस कर देंगे, फिर आठ, फिर दे रखा माइनस। अब माइनस का अर्थ क्या है, भागित है, तो यह भाग कर देंगे, फिर चार हो जाएगा, फिर लास्ट में इंटू दे रखा और इंटू का अर्थ लिख रखा माइनस, तो माइनस नौ हो जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं इंटू का अर्थ माइनस। अब दोस्तों सबसे पहले भाग दे देते हैं, नौ इंटू आठ ऐसा कैसे रहेगा दोस्तों, तो आठ में चार का भाग दिया तो दो आ जाएंगे और माइनस के नौ। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं तो आठ को नौ से गुणा किया तो आठ नब्बे के बहत्तर हो जाएंगे, प्लस के दो और माइनस के नौ। अब बहत्तर में दो प्लस करते तो हम चौहत्तर माइनस नौ, और चौहत्तर में से दोस्तों नौ को माइनस करते तो पैंसठ। तो हमारे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पैंसठ। पैंसठ जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है सभी एग्जाम के अंदर पूछे जा रहे हैं Mathematical operation से रिलेटेड। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें। अगर आप अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं, साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।